अगर घर की सीलन का सोल्यूशन चाहिए तो ये वीडियो देख लो। हर एक सोल्यूशन आज इस वीडियो में मैं बता दूंगा, कौन सा केमिकल यूज करना है, कैसे उसको रोकना है, कैसे वो आती है, हर चीज़। सबसे पहली चीज़ है, अगर आपके घर में सीलन आ चुकी है, आपकी दीवारों पे पपड़ी बनना स्टार्ट हो गई है, ऐसे मतलब पपड़ी बन गई है, पेंट निकल रहा है, तो उसका एक सोल्यूशन ये है। सबसे पहले क्या करो, जो प्लास्टर है चारों तरफ जहां जहां ये पपड़ी बन रही है, मतलब बाहर भी रहेगी अंदर भी रहेगी, तो तीन, मोस्टली मैं देखता हूँ तीन फुट तक ये पपड़ी बनती है, तीन फुट तक जाती है, तीन साढ़े तीन फुट तक प्लास्टर निकाल दो। जो आपने प्लास्टर किया है उसको पूरा निकाल दो, जो ब्रिक सामने आ जाएगी। जब ब्रिक सामने आ गई उसको एक दो दो दिन सूखने छोड़ दो। जब सूखने छोड़ दिया उसके ऊपर आपको क्या करना है, सबसे पहला एक केमिकल दिख लो, ये सामने आप देख रहे हैं डॉक्टर फिक्सिट का U R P three zero one, इसको सीमेंट के साथ मिक्स करना है, गोल बनाना है। इस पे बोतल पे लिखा रहता है कि कितना इसको डालना है, कितना सीमेंट डालना है। गोल बनाया दोनों का, दो से तीन कोट मार लो इस पे, जहां जहां आपने प्लास्टर निकाला है वहां वहां दो से तीन कोट मार लिए। जब दो से तीन कोट मार लिए, अगला प्रोसेस आपको क्या करना है, फिर डॉक्टर फिक्सिट का टू के आता है कोटिंग, उसमें भी सेम, मतलब केमिकल अलग रहता है, सेम रहता है, वो पूरी पैकिंग आती है, उसको खोलना है, उसमें पाउडर होगा, लिक्विड होगा, दोनों को मिक्स किया, वो कोटिंग मारनी है, दो से तीन कोट वो मारने हैं, वो मार दिए। उसके ऊपर डॉक्टर ये श्योर सील जो आती है डॉक्टर फिक्सिट की, इसको भी लगा सकते हो, एक कोट ये मार लिया। जब तीनों कोट मार लिए उसके बाद आपको क्या करना है, प्लास्टर बनाना है एक रेशो चार का। कितना? एक रेशो चार का प्लास्टर बनाना है, मोटार बनाना है, उसमें डालना है L W plus chemical, doctor Fixit का कौन सा, एल डब्ल्यू प्लस। इन सबको मिक्स करके आपको प्लास्टर कर देना है, पूरी दीवारों पर प्लास्टर कर दिया और उसके ऊपर पेंट पुट्टी जो करना है आप कर सकते हो। तो एक ये सोल्यूशन हो गया कि आपकी दीवारों पे dampness रुक जाएगी, पहली चीज ये हो गई। दूसरा क्या है, एक प्लास्टर आता है। ये जो तरीके कौन से बता रहा हूं, जो मैंने खुद अपना अपनाए हैं अपने क्लाइंट के घर या अपने घर, तो ये बता रहा हूं। एक ये तरीका हो गया। दूसरा हो गया कि आप प्लास्टर निकाला और क्या करना है, ये बॉन्ड डब्ल्यू पी पी फोर फोर्टी आता है, आप किसी भी कंपनी का देख लेना, वाटरप्रूफ जो मोटार बनी बनाई आती है, वाटरप्रूफ मोटार होनी चाहिए, वो लगानी है। इसका प्लास्टर बनाना है, इसमें मतलब मिक्स होता है सब कुछ, केमिकल भी मिक्स होता है, सैंड भी, सीमेंट भी, सब कुछ। ये बैग पच्चीस के जी का बैग लिया, इसमें पानी डाला, मिक्स किया और ये प्लास्टर लगा दिया पूरा, जहां जहां dampness है, तीन तीन फुट नीचे मोस्टली dampness वही रहती है, तीन तीन फुट लगा दिया, उसके ऊपर पेंट पुट्टी जो भी करो अच्छा रिजल्ट देगा। ये दो ऑप्शन हो गए आपके घर में dampness रोकने के। अगला ऑप्शन क्या है, आपने नीचे से पूरा प्लास्टर निकाला, उसके ऊपर एलिफेंट शील्ड रबर, ये टार की तरह आता है, ये ये ब्लैक कलर का रहता है, ये कोट करने हैं, दो से तीन कोट ये मारने हैं आपको। दो से तीन कोट आपने जब ये मार लिए, उसके ऊपर प्लास्टर कर दो, उसमें कोई वाटरप्रूफिंग केमिकल मिक्स कर लो, भले एल डब्ल्यू प्लस कर लो या कोई भी वाटरप्रूफिंग केमिकल उस प्लास्टर में मिक्स करके ऊपर प्लास्टर लगा दो, ऊपर पेंट पुट्टी जो करने कर लो। ये तीन ऑप्शन अपना लो, आपके घर में dampness रुक जाएगी। देखो, dampness तब रुकेगी जब जहां से dampness आ रही है वो आना बंद हो जाएगी। तो आपने जब ये प्रोसेस करना है तो चेक करना है कि आपके घर में सीलन कहां से आ रही है। सीलन आती कहां से? एक आती है नीचे से, आपके प्लिंथ से ऊपर चढ़ती है। प्लिंथ के ऊपर अगर आपने डीपीसी नहीं की होगी, डैम प्रूफ कोर्स, तो डैम प्रूफ कोर्स जब आपने नहीं किया हो तो सीलन ऊपर चढ़ती है ब्रिक में और ऊपर ऊपर जाती रहती है, तो वो होगा तो वो मुश्किल हो जाएगा। अगर आपके दीवार में कोई पाइप लीक हो रही है, उससे पानी ब्रिक को मिल रहा है, तो आप ये सारा कुछ कर लोगे, वो dampness रुकने नहीं वाली है। तो आपको पहले रोकना पड़ेगा पानी को ऊपर आने से। अभी बात करते हैं कि घर की नई कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो अगर, तो आपको अपने घर में डीपीसी करवानी है। और डीपीसी किस तरीके से करवानी है, मतलब नाम की डीपीसी नहीं करनी है। काफी लोग जो 90% में बोलता हूं डीपीसी करवाते हैं, उनको पता ही नहीं है कि किस तरीके से करनी है। मैं बताता हूं थियोरेटिकल, फिर आगे और भी बहुत चीजें बताने वाला हूं। देखो इसमें होता क्या है, ये हमारा प्लिंथ बीम है, समझना मैं क्या बता रहा हूं डीपीसी कैसे करनी है। प्लिंथ बीम है, ये मिट्टी आ जाती है हमारी यहाँ, हम करते हैं डीपीसी प्लिंथ बीम के ऊपर, यहाँ हमारी डीपीसी होती है, ये डीपीसी आ गई, एक लेयर डाली जाती है डीपीसी की, ये आपकी दो से तीन इंच डाली जाती है, इसके ऊपर ईंट लगाई जाती है, ठीक है, ये ईंट ब्रिक आ गई इसके ऊपर, फिर इसके ऊपर ईंटें आती जाती हैं ऊपर ऊपर। तो आपको जो करनी है डीपीसी वो आपको यहाँ भी करनी है। और ये जो मिट्टी है, ये सॉइल है, सैंड है, तो ये मिट्टी कभी भी यहां तक मिट्टी नहीं होनी चाहिए, मतलब आपकी ईंट से मिट्टी टच नहीं होनी चाहिए। मिट्टी आपकी यहां आ गई, ठीक है, यहां तक मिट्टी आ गई, यहां पे आपने डीपीसी कर दी, एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का कंक्रीट डाला, ठीक है, प्लस एल डब्ल्यू प्लस उसमें डॉक्टर फिक्सिट का केमिकल डालो, ये कंक्रीट दो से तीन इंच यहां डाल दिया, और फिर यहां इसके ऊपर यूआरपी की कोटिंग कर दो, डॉक्टर फिक्सिट का यूआरपी। मैं नहीं बोल रहा डॉक्टर फिक्सिट के ही कुछ लो, लेकिन वो दूसरी कंपनी की, सिक्का के, किसी भी कंपनी के ले लो, यूआरपी ले लो, उसका गोट मतलब एक पेंट यहां कर लो, एक लेयर, एक आध थोड़ा यहां कोई चार इंच नीचे यहां तक कर लो, उसके ऊपर ब्रिक करो। मिट्टी आपकी डायरेक्ट ब्रिक के साथ नहीं होनी चाहिए। यूआरपी ले लो, फिर एलिफेंट शील्ड रबर का आता है वो कर लो। तो इस तरीके से डीपीसी दोगे तो नीचे से जो dampness चढ़ती है वो ऊपर नहीं चढ़ेगी। और दूसरा, आपका घर अगर ऐसे बना हुआ है, ये घर है आपका, ठीक है, इसके चारों तरफ प्लिंथ प्रोटेक्शन दो। प्लिंथ प्रोटेक्शन क्या हो गई, तीन फीट तक, मतलब कंक्रीट डाल दो यहाँ पे चार इंच का चारों तरफ, मतलब डायरेक्ट पानी यहां नहीं जाए, ठीक है, डायरेक्ट पानी जाएगा तो दिक्कत आएगी, ठीक है, ये चीज हो गया। अगली चीज आपको क्या करनी है, आपको स्कर्टिंग प्रोवाइड करनी है। स्कर्टिंग क्या होगी, जब हम नीचे फ्लोरिंग में टाइल देते हैं ना, तो आपको दीवार की तरफ भी स्कर्टिंग छह इंच स्कर्टिंग देनी देनी है अच्छे तरीके से, कि अगर आप पोछा मारो या रूम में पानी आए तो वो दीवार को डायरेक्ट पानी नहीं लगे। जब डायरेक्ट पानी लगता है तो ईंट तब भी पानी सोख लेती है, तो स्कर्टिंग अच्छे से करनी है। अगली चीज आपको करनी है, जब भी घर में प्लम्बिंग करवानी है, जो पाइप बिछवाते हैं हम, आपके बाथरूम में पाइप जा रही है, आपके रूम से कोई पाइप जा रही है, प्लम्बिंग की पाइप जब भी डलवानी है उसका हाइड्रो टेस्ट करना है। मतलब जब आपकी प्लम्बिंग की पाइप लगा दी पूरे घर में, पूरा फिटिंग घुमा दी उसने, प्लास्टर नहीं करना है, पहले उसमें क्या करना है, एक टेस्ट करना है कि पूरी पाइप में पानी भरना है, उसको प्रेशर देना है। ये इंस्ट्रूमेंट प्लम्बर के पास भी होता है या मार्केट से ले आना, ये कुछ ज़्यादा महंगा नहीं होता है। प्रेशर देना है, वो पाइप के जॉइंट्स जहां जहां होंगे, जहां जहां लीकेज होगी वो पहले ही दिख जाएगी आपको कि यहां यहां लीकेज हो रही है। तो अगर प्लास्टर कर दिया वहां लीकेज होगी तो आपकी दीवार में dampness रहेगी रहेगी। तो आपको पहले क्या करना है, उसका पूरा हाइड्रोस्टैटिक टेस्ट करना है, फिर लीकेज होगी उसको सही कर देनी है, फिर प्लास्टर करना है उसके ऊपर, तो आपके घर में सीलन नहीं आएगी। ये एक तरीका हो गया। अगर देखो आपके घर में सीलन आ रही है, जो केमिकल का वाला प्रोसेस होता है पाँच से छः साल ही रहता है, उसके बाद वो ख़राब होने ही लग पड़ता है, दिक्कतें आती हैं। तो मैं बोलूँगा dampness को सही करने के तरीके इतना ज़्यादा मत पीछे पड़ो, उससे बेटर है उसके ऊपर पीवीसी पैनल्स लगवा लो। पीवीसी पैनल का क्या हो गया, पीवीसी पैनल आपको पचपन से साठ रुपये पर स्क्वायर फीट मार्केट में मिल जाएंगे, मटेरियल प्लस लेबर। वो अपनी दीवार पर लगा दोगे, dampness जो रहेगी वो पीछे रहेगी, तो इतनी ज़्यादा दिक्कत आपके घर में नहीं रहेगी। तो dampness को पीछे अगर छुपाना है तो पीवीसी एक ऑप्शन है। दूसरा, अपने घर में टाइल लगवा लो, वो भी आपको कितने में पड़ जाएगी, चालीस से पचास रुपए पर स्क्वायर फीट वो बढ़ जाएगी कि अगर आप दीवार पर टाइल लगवाते हो। फिर अगला ऑप्शन होता है लोवर्स लगवा लो। लोवर्स भी पीवीसी की तरह लगते हैं, डिजाइन आ गया तो वो लगा सकते हो। यूवी मार्बल शीट लगा सकते हो, लेकिन यूवी मार्बल शीट किसके साथ लगानी है, स्क्रू से की हेल्प से, वो डायरेक्ट उसके जो फेविकोल आता है या गम आता है उसकी हेल्प से नहीं लगानी है। तो इन तरीकों से क्या होगा, आपकी जो सीलन है रुक भी जाएगी, छुप भी जाएगी। तो आपके घर में सीलन पहले तो आने नहीं दो, अगर आ गई है तो केमिकल से कैसे ठीक करनी है मैंने पहले बता दिया, और उससे कैसे करनी है, छुपाना कैसे, तो इनकी हेल्प से कर लो। तो ये तरीके होते हैं dampness से बचने के। तो आई होप आपको आइडिया लग गया होगा, नहीं लगा कमेंट करो। बाकी डिस्क्रिप्शन में मैंने कॉल के लिए एक Consultation फीस रखी है दो सौ रुपये सिर्फ, उसकी हेल्प से कोई भी क्वेश्चन होता है आपके घर की कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, इंटीरियर रिलेटेड, आप कॉल करो, हम पिक कर लेंगे। पहले व्हाट्सएप पे मैसेज ज़रूर कर लेना।